आज से पूरे देश में छठ का महापर्व शुरू हो गया है और चारों तरफ खुशियों का माहौल छाया हुआ है। आपको बता दें कि यह त्यौहार 4 दिन का मनाया जाता है और इस दिन साफ सफाई रखने की जिम्मेदारी नगर निगम की होती है। लेकिन बिहार के gaya में chhath puja की तैयारियों को लेकर नगर निगम लोगों से खिलवाड़ कर रहा है। आपको बता दें कि gaya में ऐसा ही माहौल देखने को मिल रहा है। वहां की नदी और तालाबों के आसपास अभी भी गड्ढे हैं। इसके साथ ही वहां पर साफ सफाई की कोई भी इंतजाम नहीं दिख रहे हैं। ऐसे में श्रद्धालुओं की सबसे बड़ी समस्या है कि वो पूजा कहां करें और अपने पूजा के सामानों को कहां रखें। छठ बिहार में ही नहीं बल्कि पूरे देश में धूमधाम के तरीके से मनाया जाता है। ऐसे में gaya की इस स्थिति को देखकर लगता है कि वहां ना तो प्रशासन इस बात को लेकर सजग है और ना ही नगर निगम। ऐसे में नीतीश कुमार की लापरवाही यहां साफ तौर पर देखने को मिल रही है। विधानसभा चुनाव में सत्ता हासिल करने के लिए तो उन्होंने लोगों से कई वादे किए थे, लेकिन अब वायदे पूरा करने की जिम्मेदारी आई तो कानों में चूं तक नहीं रेंग रही है। हम यहां नीतीश कुमार से एक सवाल पूछना चाहेंगे कि आखिर कब तक आप जैसे सफेद पोश वाले नेता भोली भाली जनता को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे और कब तक उन्हें अंधेरे में रखेंगे। Next9news के लिए राहुल की रिपोर्ट।